नमस्कार, मैं संजय सिंघानिया आप सभी को अपने इस प्यारे से YouTube channel Singhania SBC पर स्वागत करता हूं। तो मेरे प्रिय छात्रों, आज मैं इस video में बताने जा रहा हूं Class_12th_math का syllabus। तो चलते हैं video को शुरू करते हैं। video शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए हम इस video को शुरू करते हैं। Class_12th_math_syllabus। तो आप लोग को जो है टोटल यूनिट की बात की जाए तो आप लोग को 6 यूनिट पढ़ना है। ट्वेल्थ वाले के लिए मैथ में कितना यूनिट पढ़ना है? 6 यूनिट पढ़ना है। तो आपको फर्स्ट यूनिट में पढ़ना है संबंध एवं फलन, जिसको कहते हैं इंग्लिश में रिलेशन एंड फंक्शन। इससे जो है आपको 10 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे एग्जाम में। दूसरा यूनिट है बीजगणित, जिसे अलजेब्रा कहते हैं। तो अलजेब्रा से आपको 13 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि 13 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे सेकेंड यूनिट यानी अलजेब्रा से। फिर तीसरा यूनिट आपको है वो है कैलकुलस। कैलकुलस से आपको जो है मेन जो है ट्वेल्थ का पार्ट होता है, बोर्ड एग्जाम की व्यू से कहा जाए तो वह कैलकुलस ही होता है जो सबसे ज़्यादा नंबर का पूछा जाता है, और वह पूछी जाती है 40 मार्क्स के, यानी कि कहिए 40 मार्क्स के, यानी 40 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं किससे? कैलकुलस से। आइए नेक्स्ट यूनिट को हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट यूनिट आपका 4 है, वो है सदिश एवं त्रिविमीय ज्यामिति, जिसको इंग्लिश में कहते हैं वेक्टर एंड थ्री डी जियोमेट्री। इनसे आपको 18 मार्क्स यानी 18 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है बोर्ड के एग्जाम में। आइए नेक्स्ट देखते हैं यूनिट नंबर 5 रैखिक प्रोग्रामन, इसको इंग्लिश में कहते हैं एलपी कहते हैं शॉर्ट में, लेकिन इससे पहले लीनियर प्रोग्रामिंग कहते हैं। इससे आपको 9 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाती हैं, यानी 9 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाती हैं एग्जाम में। आइए लास्ट यूनिट को हम लोग देखते हैं। लास्ट यूनिट आपका हो गया प्रायिकता प्रोबेबिलिटी। इससे जो आपको 10 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाती है बोर्ड के एग्जाम में। तो टोटल आपको कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं? 100 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप इस चैनल के माध्यम से 95 प्लस नंबर लाना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि मैं बारी बारी से आपको इनसे रिलेटिव जो भी चैप्टर से जो वी वी आई क्वेश्चन है या चैप्टर वाइज जो है मैं पढ़ाना स्टार्ट करूंगा ट्वेल्थ वाले को लिए। तो आइए आगे इसके बारे में समझते हैं कुछ टॉपिक के बारे में। तो छात्रों, आप लोग ने जान लिया कि हमें कितना यूनिट पढ़ना है, तो आप लोग को कुल कितने यूनिट पढ़ना है? 6 यूनिट पढ़ना है। तो आइए आप लोग को कितना अध्याय पढ़ना है, कितना चैप्टर पढ़ना है, उसके बारे में जानकारी देते हैं। तो आप लोग को कुल जो है 2 बुक पढ़ना पड़ेगा, एक फर्स्ट बुक होगा और दूसरा सेकेंड बुक होगा। तो फर्स्ट बुक में आप लोग को कितना अध्याय पढ़ना है, कौन-कौन से अध्याय पढ़ना है, उन सभी को बारे में ज-, बताता हूँ। तो फर्स्ट बुक में आपको जो है आ, देखिए कौन कौन सा चैप्टर पढ़ना है। सबसे पहला चैप्टर आपको होगा संबंध एवं फलन यानी रिलेशन एंड फंक्शन पढ़ना पड़ेगा। फिर उसी में दूसरा फर्स्ट बुक में ही दूसरा चैप्टर पढ़ना पड़ेगा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन यानी इनवर्स ट्राइगोनोमेट्री फंक्शंस पढ़ना पड़ेगा। तीसरा अध्याय पढ़ना पड़ेगा आव्यूह, जिसको मैट्रिक्स कहा जाता है। फिर चौथा अध्याय आपको पढ़ा जाएगा, पढ़ना पड़ेगा डिटर्मिनांट्स यानी सारणिक को पढ़ना पड़ेगा। फिर फाइव यानी कि पांचवा अध्याय आपको पढ़ना पड़ेगा सांतत्य एवं अवकलनीयता, जिसको कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी कहते हैं। सिक्स अध्याय आप लोग को पढ़ना पड़ेगा अवकलज के अनुप्रयोग यानी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स। और सेकेंड बुक में आइए देखते हैं कौन कौन से आपको अध्याय पढ़ना है। तो सेकेंड बुक में देख लीजिए आपको जो अध्याय पढ़ना है सेवन अध्याय पढ़ना यानी कि सेवन चैप्टर पढ़ना है। वो पहला सेकेंड बुक का पहला आपको चैप्टर मिलेगा समाकलन इंटीग्रल्स मिलेगा, तो इंटीग्रल्स मिलेगा। दूसरा अध्याय आपको पढ़ना पड़ेगा समाकलों समाकलनों के अनुप्रयोग जो एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स होता है। तीसरा अध्याय आपको पढ़ना पड़ेगा अवकलज सम, अवकल समीकरण जो डिफरेंट डिफरेंशियल इक्वेशन होता है वो पढ़ना पड़ेगा। फिर चौथा अध्याय आपको पढ़ना पड़ेगा सदिश बीजगणित यानी वेक्टर अलजेब्रा यानी वेक्टर के बारे में आप लोग को इसमें पढ़ना पड़ेगा। पांचवा अध्याय पढ़ना पड़ेगा त्रिविमीय ज्यामिति यानी थ्री डायमेंशन ज्योमेट्री आप लोग को पढ़ना पड़ेगा, जिसे शॉर्ट में थ्री डी भी आप कह सकते हैं। सिक्स अध्याय आपको पढ़ना पड़ेगा रैखिक प्रोग्रामन, जिसको लीनियर प्रोग्रामिंग कहते हैं। सेवन अध्याय होगा प्रायिकता प्रोबेबिलिटी कहते हैं, ये आपको लास्ट में पढ़ना पड़ेगा। तो कुल आप लोग देखें कि ट्वेल्थ में कितने अध्याय को पढ़ना है, तो तेरह अध्याय को पढ़ना है। फर्स्ट बुक में आपको सिक्स लेसन मिलेंगे और सेकंड बुक में आपको सेवन लेसन मिलेंगे। तो इस तरह आप जो है ट्वेल्थ के मैथ का सिलेबस को अच्छी तरह से जान गए हैं। तो आपको क्या करना है, जितने भी नए स्टूडेंट हैं उन तक यह वीडियो को पहुंचाना है, ताकि उन्हें भी जानकारी प्राप्त हो जाए कि इस चैनल के माध्यम से भी जो है अच्छी ढंग से बोर्ड की तैयारी कराई जा रही है। तो आप क्या कीजिए, अगर आप भी हमारे चैनल पर नहीं होंगे तो प्लीज़ आप भी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।